Hello family, कैसे हैं आप लोग तो guys मैंने shuffling कर दी थी लेकिन कोई एक call आ गया था बीच में आज की reading के लिए तो इस वज़े से जो है ये मुझे वीडियो में already cards spread दिखेंगे आपको क्योंकि मैं ये ही cards यूज करके reading करने वाली हो आज की reading है guys DMN karmic की like, share, comment और subscribe करना मत भूलिएग मेरे चानल को हम आज current energies एक दूसरे के लिए देखने वाले हैं और connecting energies मैंने नहीं देखे है guys connecting energies जो है मैं आपके सामने ही shuffle करूँगी तो guys मुझे आपे दिखा लिया है मैंने past, present and future DM का karmic के बारे में और karmic DM के बारे में past, present and future की क्या feeling और thinking है तो guys हम लोगे ये reading मेंने अलग किया है आज पहली बार किया है तो मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आप ये reading वापस देखना चाहेंगे तो तो guys past में क्या था कि divine masculine जो है बहुत जादा love करते थे बहुत जादा offer करते थे वो karmic को queen of cups की तरह देखते थे लेकिन कार्मिक जो है मैं आपको दिखा दू कार्ड्स ये triggering reading रहने वाली है लेकिन बहुत जादा healing reading रहने वाली गाईज लेकिन यहापे देखिए divine masculine जो है बहुत जादा पयार करते थे कार्मिक को बहुत जादा offer करना चाहारे थे अपना cup और बहुत जादा loving देखते थे वो karmics को बहुत जादा पयार करते थे लेकिन अब जो है present situation में divine masculine confused है कि यह जो है क्या यही मेरी destiny है क्या मुझे वो चाते है वो free हो गए वो चाहरे कि कई भी उसको luck लेके जाए universe लेके जाए वो strength तिकटा कर रहे है because वो बहुत जादा attacked feel कर रहे है और बहुत जादा अकेला रहना पसंद कर रहे है यहाँ पर बहुत जादा divine masculine अगर आप देखोगे तो hermit में जा चुके है बहुत जादा जो है वो confused है कि अभी यह divine कार्मिक के साथ रहना भी है या नहीं वो new beginning चाहरे है इसलिए meditation कर रहे है लेकिन मेडिटेट करें और यहाँ पर मुझे जो है गाइस आउल दिखाई दे रहा है ठीक है तो उनको बहुत जादा जो है knowledge मिल रहा है उनको बहुत जादा intelligence मिल रहा है उनको पता चल रहा है कि वह कही नहीं अपने family को छोड़नी पारे अगर उनको children है तो मतलब अगर य love है उनका उनका काम तो कई न कई उनको बहुत जादा दुखी तकलीफ और वही पर अटैक्ट फील करना और वही पर उनको जो है इम्मेचॉर फील करना और वही पर जो है फील कराना उनको डेंजर में है divine masculine तो देखिए गाइस divine masculine के पास जो एक cat है अगर मैं आपको शो आला टेल है पूरा scared divine masculine और पूरा जो है अटैक्ट फील कर रहा है अकेला फील कर रहा है इसलिए meditation कर रहा है divine masculine feminine भी हो सकती है energy की बात है आप पर लेकिन वह जो है कहीं न कहीं healing में है divine masculine ठीक है उनकी ओवराल एनरजी जो है divine masculine की वह healing है बट divine masculine जो है अब अपनी life में love चाहते है ठीक है guys तो वह love के लिए जो है new beginning करना चाह रहे है चाहे जितना भी addiction फील करें लेकिन वह guys कहीं न कहीं आप के लिए ही रह रहे हैं और new beginning के बारे में ही सोच रहे है ठीक है क्योंकि उनको love अभी कितना important होता है divine masculine को पता च है तो कार्मिक जो है बहुत जादा कटी-कटी रहती थी इंडिसिशन में रहती थी और divine masculine से hostilities बना के रखती थी कि क्योंकि वह दूर रहना चाहती थी divine masculine से divine masculine उनके लिए वैसे जैसे हम अपने divine masculine के लिए नीडी तो divine masculine बहुत जादा romantic होते थे बहुत जादा love देते थे बहुत जादा approach करते थे तो divine जो कार्मिक है उनको ऐसा लगता था बहुत कुछ provide करते थे कार्मिक को लेकिन कार्मिक जो है वो सिफ जो है उनको जो चाहिए था उनसे वो था door to value तो अब वो stuck feel करती है जो है औ कुछ नहीं है इस connection से कार्मिक present situation में अगर हम देखेंगे तो other than the money को का अपने हमाई divine masculine को और society को दिखाने के लिए वो हमाई divine masculine को अपने life में रखना ही नहीं चाहती वो jealous क्यूंकि कहीं न कहीं guys पैसे इतने नहीं है शाय divine masculine के लिए वो जो सोच रही थी कि हमारे divine masculine जो है बहुत कमा के उनके लिए महल बनाएंगे तो ऐसा तो हो नहीं रहा है और वो दूसरों को देखके जो है jealous feel कर रही है कि ऐसे कैसे मतलब मैंने सोचा था क्या निकला क्या यह तो कुछ कमाता है नहीं है ना तो यह problem हो रही है और वो बहुत anxiety में है क्योंकि और उनको लग रहा है यह toxic connection में वो जबरदस्ती बंद गए है और वो जो है कार्मिक जो है चाहते है happy family तो उनका जो dream है जो future है वो इसमें और नहीं रह पाएंगे guys कार्मिक जो है इस connection में और नहीं रह पाएंगे बिकॉज उनको happy family चाहिए उनको dreams पूरे होने चाहिए उनका सब कुछ होना चाहिए तो देखते है guys की DM और कार्मिक के बीच क्या चल रहा है Divine Masculine के बीच रियल situation क्या है पास्ट में तो हमने देख लिया यह अप्रोच करते थे वह भागते थे और अब यह भाग रहे हैं यह confused है कि इनको क्या करना है लेकिन वह पैसों के लिए इनको रखना चाहरे सुसाइटी के लिए इनको रखना चाहरे लेकिन आज दा सेम टाइम जेलिस भी फील कर रहें क् उनके पास पैसे तो है ही नहीं और वह उनको लगता है कि यह टॉक्सिक कनेक्शन है और कहीं न कहीं यह भी है कि थर्ट पार्टी सिट्यूएशन आपके वज़े से हैं ठीक है तो वह ऐसे डिवाइन मास के न्यू बिगनिंग करना चाहरे तो कार्मिक उनको छोड़ना नही गेश चलता है विदिगे गईस तो हम्दिवाइन मास्किलिंट भात कर हैं तो कार्मिक इंट्रेस्टेट्न इसा सीट्यूएशन भिसक्रान ऑफा heads और निकल कर आता है क्या कि दोनों के बीच प्रेजिंट का क्या है ड согaस्प ओर कामिग अल्ट सेल अरहा है मुझे फ्री एक्स 12 करें तो कहीं कि दोना कहीं एक दूसरे को फ्री करना चारे सब नहीं सब करना चारे बिकॉस दौनों के साथ अल्ट्रा लग्जिरियस लाइब चाहती है जो इनको डिवाइन मैस्किलिन से मिल नहीं रहा है तो चलिए गाइश देखते है, करन तो देख लिए है, हमने फ् सिट्यूेशन है इन धोनों बीच क्या होगा इनधी फ्यूचर क्या चल रहा है यहांपे तोके तम मुझे यह आपे जो दिखाई दे रहा है वो काफी ट्रिगरिंग दिखाई दे रहा है कार्मिक मुझे रोमांटिक फीलिंग्स एक्सप्रेस करती हुई दिखाई दे रही है कार्मिक जो है जो है कंट्रोल इशूस कर रही है उनके साब उपर अपना कंट्रोल प्रेज रखने की कोशिश करते हुए मुझे दिखाई देरी है अप्टमिस्टिक रहते हुए दिखाई देरी है रही नहीं आपके भी लाइफ में ऐसा हुआ होगा या आपका भी में Divine Masculine आपको फोटो और यह सब खिचते वह अब दिखाई दे सकते हैं बहुत लोगों के लिए जो अब भी चानल जॉइन किए उनके लिए सीचुवाशन है ठीके कैस और बहुत के लिए जो है यह करंट सीचुवेशन हो सकता है कि Divine Masculine के साथ अचाउचा फोटोज अपी तो दिवाइन के साथ चाहिए कितने भी हम्य कि у कि जोड़ के आप लोगों काल वने कि को साथ करेंगे अपिछ आप लोगे का प्रा सुने वाला है और जुसके वजह से कार्मिक्स वापस आ करके उनको लब इस फथाने की कोरेंगी लेकिन तभी भी देखते हैं कि इस reading का क्या outcome होने वाला है divine masculine और karmic का final ending क्या रहने वाला है situation में divine masculine मुझे थोड़े time के लिए divine masculine कार्मिक के साथ रहेंगे सब कुछ जो है अच्छा चलेगा अगर आपका यह situation अभी चल रहा है या यह situation अगर अचानक से आप नए हो और आपका अच्छा खासा चल रहा है divine masculine आपके साथ चल रहे है तो अचानक से ऐसा हो सकता है आप में से कई के लिए यह future हो सकता है काईस की divine masculine आपसे बात ना करें आपसे communicate ना करें आपको ghost कर दे, block कर दें और कहीं न कहीं मुझे ऐसा भी लग रहा है की walk away कर जाए आपके divine masculine लेकिन लेकिन गाइस लेकिन यह होते ही ठीक है गाइस सही वह आपके साथ walk away कर जाएंगे और कार्मिक के साथ planning करना चालू कर देंगे ठीक है आप कार्मिक के साथ photos खीचना चालू कर देंगे उनका divorce time आजाएगा आपको tension लेने की जरुवत नहीं है गाइस नवेंबर में अगर आपके person ऐसा कर रहे है suddenly आपको ghost block करके कार्मिक के साथ photos खीचवा रहे है और कार्मिक के साथ खुश रहने की कोशिश कर रहे है और कार्मिक के साथ happy family वाला drama खेल रहे है society के लिए तो नवेंबर में guys आप expect कर सकते हो कि आपके person आपके कार्मिक को छोड़ ही देंगे finally एक legal separation आ ही रहा है नवेंबर में आप में से बहुत लोगों के लिए तो अगर आपको अगर ऐसा आप भी लग रहा है तो बिल्कुल भी दुखी होने की जरुआत नहीं है अब मैं जानती हूँ बहुत साथ Divine Feminence तो healing के लिए चली जाएंगी और ये trigger होगा आपकी healing के लिए ठीके guys तो आपको ये ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो आपके साथ Divine Masculine के साथ होता है कार्मिक जो Divine Masculine के साथ behavior करती है या और surrounding वाले करते है वही Divine Masculine जो है अपनी Divine Feminine के साथ behavior करता है तो आपको यह पर उनके साथ नाराज होने की जरुवत नहीं आपको उन पर दया करने की जरुवत है कि मतलब जो उनके साथ हो रहा है वो बहुत गलत हो रहा है और मतलब जो है उनकी ऐसी गई गुजरी लाइफ है तो आप जो है उनको माफ कर दीजिए और उन पर दया कीजिए कि उनकी क्या हालत है और उनके लिए थोड़ा बहुत प्रे कर लीजिए कि यह इतनी खराब सिटिवेशन से जा रहे हैं ठीके गईस तो आप थोड़ा बहुत जो है क्या कहते हैं अनकंडिशनल लव प्रेक्टेस कीजिए और आप जो है मैं कहूंगी अगर आपकी परसे ने आपको गोस्ट ब्लॉक कर रखा है तो उनसे बात करने की कोशिश भी मत कीजिए उनको मेसेज करने की कोशिश भी मत माइस कॉले ने को करने की जब डिवाइन ऐचिये डिवाइन फेमिन जो है जो लव अपना कुकर कर देंगी डिवाइन मäस्किलीन से तो जाने देते उर उनके बागते और वभी पहुआगते हो और उनको भी आटेंशन therapies को नो तो कार्मिक अटेंशिन के लायक भी नहीं रहते वह sure देखोंगे कि लिए लिए बैबाए